कोरोना एक बार फिर से लोगों को डरा रहा है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार देश में शनिवार को कोविड 19 के एक्टिव केसों की संख्या 3000 का आंकड़ा पार कर गई है। साथ ही पिछले 24 घंटे में कोविड 19 के सात सौ बावन नए केस मिले, जो मई 2023 के बाद एक दिन में सामने आने वाले सबसे ज्यादा केस है। वहीं 24 घंटे के अंदर कोविड 19 से चार मरीजों की मौत हो गई। शुक्रवार को देश में 640 covid19 मामले सामने आए थे, जबकि एक शख्स की मौत हो गई। पिछले दिन एक्टिव केस दो हज़ार छह सौ उनसठ से बढ़कर दो हज़ार नौ सौ सत्तानवे हो गए और शनिवार को यह आंकड़ा करीब 3420 के पार पहुंच गया। शनिवार सुबह आठ बजे अपडेट किए गए स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार 17 राज्यों में कोविड 19 के एक्टिव मामलों में बढ़ोतरी हो रही है, जिसमें केरल से दो सौ सड़सठ, कर्नाटक से 70, महाराष्ट्र से 15, तमिलनाडु से 13 और गुजरात से 12 जैसे राज्य शामिल है। ऐसे में बात करें यदि राजस्थान की, तो यहाँ पर भी हालात बिगड़ने लगे हैं। Rajasthan में नई नई सरकार बनी है। सीएम भजनलाल शर्मा भी लगातार आमजन से सतर्क रहने की अपील कर रहे हैं। ऐसे में प्रदेश के सबसे बड़े रेलवे स्टेशन बस अड्डे पर भी आमजन द्वारा कोविड को लेकर बढ़ती जा रही लापरवाही की तस्वीरें सामने आई है। आमजन कोरोना को लेकर अभी भी बेपरवाह है और भीड़-भाड़ वाली जगहों को लेकर अचेत सा मनमर्जी करता हुआ नजर आ रहा है। आमजन को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की गाइडलाइन का पालन करते हुए कोविड से अपना बचाव करना है, वरना हालात और भी ज्यादा भयावह हो सकते हैं। इसी को लेकर जयपुर के सिंधी कैंप और रेलवे स्टेशन पर कोविड को लेकर इंतजामातों का जायजा लिया हमारे संवाददाता संदीप अग्रवाल ने।
covid 19 वो है मंजर था जब 2019-20 में एक भयंकर त्रासदी आई, पूरे संसार को इसने झकझोर दिया, कई हज़ारों जानें गई। उसके बाद आज 2023 चल रहा है और 2023 में अभी कोविड कोरोना ने वापस दस्तक दे दी है। स्वास्थ्य केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार पूरे भारत देश में चार मौतें हुई हैं कोविड से, वहीं पे तीन हज़ार से ज़्यादा मामले सामने आए हैं, वहीं पे सात सौ बावन केस सामने आए हैं जो पॉजिटिव पाए गए हैं। शुक्रवार यानी कि पिछले दिन, पिछले चौबीस घंटे की बात करें शुक्रवार की, तो वहाँ पे चौबीस घंटे में सात सौ बावन नए केस सामने आ चुके हैं। वहीं पे ये कोरोना जो है लगातार बढ़ता जा रहा है। मैं आज फिलहाल खड़ा हूँ रेलवे स्टेशन जंक्शन पे, जयपुर रेलवे स्टेशन पे, जो प्रदेश का सबसे व्यस्तम रेलवे स्टेशन है, जहाँ से लाखों की संख्या में इधर से उधर लोग होते हैं। मेरे पीछे देख सकते हैं कि किस कदर से यहाँ पे जो आमजन है, सवारियाँ हैं, आने वाले लोग हैं, वो बेतरतीब तरीके से यहाँ पे बैठे हुए हैं और बेतरतीब तरीके से बिना किसी सैनिटाइज के या बिना किसी मास्क के जो गाइडलाइन है, पूर्व में जो जारी की गई गाइडलाइन है, वो लगातार अनफॉलो हो रही है यहाँ पे। और स्वास्थ्य मंत्रालय, जो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय है, वो लगातार निर्देश कर रहा है, अलर्ट मोड पर रहने के निर्देश दे दिए हैं, लेकिन बावजूद इसके पब्लिक जो है वो लगातार लापरवाही बरत रही है, जिसका खामियाजा कहीं ना कहीं इस देश को दोबारा भुगतना पड़ सकता है। बात करें Rajasthan की, Rajasthan में भी केस दिन पर दिन बढ़ते हैं। जैसलमेर, बाड़मेर की बात करें, वहाँ पे भी दो दो केस सामने आ चुके हैं। इससे अंदाज़ा लगा सकता है कि पब्लिक जो है जब तक अवेयर नहीं होगी, जागरूक नहीं होगी, उसके बाद में जो कोरोना बढ़ रहा है वो कहाँ तक दस्तक दे पाता है और कहाँ तक जो बड़ी घटना हुई थी दो हज़ार उन्नीस बीस इक्कीस में वो कहीं ना कहीं वापस रिपीट हो सकती है। कैमरा पर्सन संजय शर्मा के साथ संदीप अग्रवाल, The Nagari Media, Jaipur.
इसी को लेकर एसएमएस मेडिकल कॉलेज के पूर्व प्रोफेसर प्रकाश केसवानी ने भी चिंता जताई। उन्होंने कहा कि अभी कोविड का जे एन वन वेरिएंट बहुत घातक सिद्ध हो सकता है।
आमजन, डॉक्टर, सिस्टम सभी सहमा हुआ भी है। अब दोबारा से कोविड के नए वेरिएंट के साथ केसेस आने लगे हैं। यह कोई अच्छा इंडिकेशन नहीं है, लेकिन अभी तक कुछ केसेस, जैसे कि आपने बताया करीब 700 केसेस डायग्नोस हुए हैं, जिनके आगे बढ़ने की उम्मीद होती है, क्योंकि इन्फेक्शस डिजीज़ बढ़ती ही है और ये वायरल इन्फेक्शन बढ़ने की संभावना भी है।